उसका मतलब यह है कि अभी हमारे redmi 12 में screen lock लग चुका है। हेलो एवरीवन, अगर आप कैसे redmi 12 फ़ोन तो आप कैसे आप आपके फ़ोन में screen lock लगा सकते हो या फिर लॉक लगा सकते हो, वही मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करता है। सो गाइस, आप देख सकते हो कि ये रहा मेरा redmi 12 फ़ोन और मुझे अपने इस वाले फ़ोन में screen lock लगाना है। तो अब मैं कैसे लगाऊंगा, बहुत ही सिंपल सा तरीका है जिससे कि आप screen lock को लगा सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, देखो सबसे पहले तो आपको आपके redmi 12 फ़ोन में सेटिंग्स का जो ऐप है ना इसे ओपन कर देना है। जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग के ओपन करोगे तो अब आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से स्क्रॉल कर देना है एंड स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है जिसका नेम होगा पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी। तो आपको क्या करना है, ये जो ऑप्शन है ना आपको इसे ढूंढ के ओपन कर देना है। जैसे आप ओपन करोगे पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन को तो अब आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन दिखाई देगा। ये आप देख सकते हो, screen lock, fingerprint unlock और बहुत सारे ऑप्शन। तो आपको क्या करना है, जो screen lock वाला ऑप्शन है ना इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे screen lock वाले ऑप्शन पे तो अभी आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, पैटर्न लॉक, पिन लॉक और पासवर्ड। तो अगर आपको इन तीनों में से जो भी लगाना होगा आपको इस पर क्लिक कर देना है। सपोज अगर मुझे यहाँ पर पिन लॉक लगाना है तो मैं पिन पे क्लिक करूंगा और अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा रिमेंबर योर पासवर्ड, तो आपको यहाँ पर गॉट इट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप गॉट इट पे क्लिक करोगे तो अभी आपको यहाँ पर जो है पासवर्ड को सेट कर देना है। तो यहाँ पर सपोज अगर मुझे लगाना है वन टू थ्री फोर, तो आपको पासवर्ड लगाना है। उसके बाद में आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है और फिर एक बार जो पासवर्ड है उसे कंफर्म कर देना है। जैसे आप कंफर्म करोगे तो आपको ओके कर देना है। तो अभी आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन दिखाई देगा ऐड फिंगरप्रिंट। अगर आपको फिंगरप्रिंट लॉक लगाना होगा तो लगाओ या फिर कैंसिल कर दो क्योंकि बाद में लगा देना। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारे redmi 12 में screen lock लग चुका है। तो अभी जैसे ही मैं बैक करता हूँ, अभी हमारे फ़ोन को ऑफ करता हूँ, तो सबसे पहले तो हमें पासवर्ड एंटर करना होगा और उसके बाद में ही हमारा जो फ़ोन है ना वो ऑन होगा। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.